Welcome back everyone, welcome to civil services study. ये टेस्ट नंबर है दो सौ उनतालीस यूपी पीसीएस के लिए और फोकस करने वाले हैं इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। देखिए, अभी हाल ही में यूपी बीओ हुआ था, उसमें जो है मार्च मार्च 2020 तक की करंट पूछी गई थी, उसके बाद का एक आधी क्वेश्चन था। अधिकतर करंट अफेयर्स पुरानी थी, पंद्रह सोलह महीना पुरानी, तो इसमें हमने जुलाई जून तक का ऐड किया है। चलिए देखते हैं कितना कितना किसका सही हो जाता है। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। बीसीसीआई ने इनमें से किसे नेशनल क्रिकेट एकेडमी का अध्यक्ष नियुक्त किया है? किसको नियुक्त किया है, कौन है इस समय? Rahul Dravid, option number B. और बीसीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Board of control for cricket in India. Bharat में बीसीसीआई और आईसीसीआई किसमें है? आईसीसी इंटरनेशनल लेवल पर, Indian cricket council, international cricket council. Question number two पर आ जाइए। निम्न में से किसने पोलैंड में हुई कुटनो एथलेटिक्स मीट में महिलाओं की 200 मीटर रेस में गोल्ड मेडल जीता है? किसने जीता है? एलिमिनेट करिए। स्मृति मंधाना तो क्रिकेट खेलती हैं, ये नहीं होगा। हिमा दास, इसका आंसर हो जाएगा option number B. Dhing express कहा जाता है इनको, यूपीपीसीएस की फेवरेट है ये, इनके ऊपर प्रश्न बनाया दो तीन बार। तो देखिए, हिमा दास ने अब तक जो है पांच गोल्ड मेडल जीते हैं, पांच। पोजनॉन एथलेटिक्स ग्रैंड पिक्स 200 मीटर रेस में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता और पोलैंड कुटनो एथलेटिक्स मीट में 200 मीटर रेस में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। क्लोदो मेमोरियल एथलेटिक्स में 200 मीटर रेस में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और 20 जुलाई 2019 को चेक गणराज्य में 400 मीटर रेस में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। हिमा दास को ढींग एक्सप्रेस के नाम से भी जाना जाता है। असम की रहने वाली हैं ये। भारत के किस शहर को यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है? जयपुर, विशाखापत्तनम, इंदौर, उदयपुर। इंपॉर्टेंट है प्रश्न। इसका आंसर है Jaipur, option number C. Rajasthan का जयपुर कैपिटल भी है ये। तो जयपुर अगर देखा जाए तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उस समय अंग्रेजों के काल में 1727 में। जयपुर का संस्थापक कौन है? महाराजा जयसिंह द्वितीय। भारत के कुल सैंतीस स्थल ऐसे हैं जिनको यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। विश्व में सबसे ज़्यादा इटली के स्थल जो हैं विश्व धरोहर सूची में शामिल है, ये भी याद रखिएगा। बीएसएफ ने पाकिस्तान सीमा पर घुसपैठ रोधी ग्रिड को मजबूत करने के उद्देश्य से कौन सा अभियान चलाया था, बताइए?
ऑपरेशन विजय नहीं है, ऑपरेशन संचार नहीं है, ऑपरेशन सुदर्शन चलाया था। ये इंपॉर्टेंट हो सकते हैं प्रश्न। बीएसएफ का फुल फॉर्म क्या है? Border security force. स्थापना कब हुई थी इसकी? एक दिसंबर 1965 को। इसका उद्देश्य क्या है? देश की सीमा पर शांति स्थापित करना और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर है ये, गृह मंत्रालय के। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक बता दीजिए। ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में भारत की रैंक क्या है? बावन बी, चौवन बी, सत्तावन बी, अट्ठावन बी, फिफ्टी एट नहीं है, फिफ्टी सेवन नहीं है, बावन या चौवन? चौवन भी नहीं है, बावन है, बावन। और 2018 में कितनी थी? सत्तावन थी। एक जुलाई 2019 को लोक लेखा समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मल्लिकार्जुन खड़गे नहीं, अधीर रंजन चौधरी को। ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। लोकसभा स्पीकर नियुक्त करता है ना। तो देखिए, यह समिति विपक्षी दल की अध्यक्षता वाली समिति होती है जो भारत सरकार के खर्च पर निगरानी रखती है। इस समिति में कुल 22 सदस्य होते हैं। यूपीपीसीएस 2014 में प्रश्न कर चुकी है इसके ऊपर, यूपीएससी 2014 में प्रश्न कर चुकी है इसके ऊपर, और वो प्रश्न कट रहा था यहाँ पंद्रह प्लस सात पर। इसमें 22 मेंबर होते हैं ना, वहाँ लिख रखे थे 24 होते हैं। इस समिति में जो भी सदस्य होता है उनका कार्यकाल एक वर्ष का होता है। और इसके अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। चीन द्वारा लॉन्च किया गया पहला कॉमर्शियल रॉकेट मतलब वाणिज्यिक रॉकेट निम्न में से कौन सा है? कौन सा है? फेलकॉन नहीं है, सीजीएन नहीं है, ये है Hyperbola one, commercial rocket Hyperbola one. तो इसे आई स्पेस ने लॉन्च किया है। यह रॉकेट माइक्रो सैटेलाइट उपग्रह अपने साथ लेकर गया है। यह एक रेडियो मिशन है जिसे बीजिंग टेक्नोलॉजी ऑफ इंस्टीट्यूट द्वारा विकसित किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। दक्षिण भारत को सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार जीतने वाली पहली सांसद कौन है? दक्षिण भारत से सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार जीतने वाली पहली सांसद कौन है, बताइए। जयपाल रेड्डी, चंद्रबाबू नायडू, एन करुणानिधि या फिर बी एस येदियुरप्पा। सर्वश्रेष्ठ सांसद का पुरस्कार जीतने वाला जीतने वाली महिला हैं ये, पहली सांसद हैं Jaipal Reddy. Option number A है इसका आंसर। क्यों पूछा गया प्रश्न? क्योंकि हाल ही में 2019 में इनका निधन हो गया और यह पांच बार लोकसभा सांसद तथा दो बार राज्यसभा सांसद बनी।
अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है 29 जुलाई को। कब मनाया जाता है? 29 जुलाई को मनाया जाता है। और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा बाघ पाए गए हैं 526। डिक्रीजिंग ऑर्डर में याद रखिए, सबसे ज़्यादा बाघ वर्तमान में मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश के बाद कहाँ पर हैं? कर्नाटक में। कर्नाटक के बाद कहाँ पर हैं? उत्तराखंड में, याद रखिएगा। और भारत में कुल बाघों की संख्या कितनी है? दो हज़ार नौ सौ सड़सठ। और पूरे विश्व में कितनी है? उनतालीस हज़ार। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। मद्रास संगीत अकादमी का संगीत कलानिधि पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया है? मद्रास संगीत अकादमी का संगीत कलानिधि पुरस्कार 2019 किसे प्रदान किया गया है? एम सौम्या को। किसको? एम सौम्या, ये नाम याद रखना सीधे सीधे। निम्न में से किस देश ने दुनिया का पहला under water military museum launch किया है? किस देश ने लॉन्च किया है दुनिया का पहला under water military museum? Israel या जॉर्डन? देखिए जॉर्डन ने लॉन्च किया है। और जॉर्डन जो है लाल सागर में, ये जो म्यूज़ियम है वो लाल सागर में आठ फीट नीचे की गहराई में बना हुआ है। आठ फीट नीचे बना है लाल सागर में। एक प्रश्न आ जाता है, लाल सागर के साथ सीमा बनाने वाले कौन-कौन से देश हैं? काला सागर के साथ सीमा बनाने वाले कौन-कौन से देश हैं? इंपॉर्टेंट है ये, कई कई बार कराए हैं, इनको पढ़ लीजिएगा, फिर से रिवीजन कर लीजिएगा। अच्छा, क्या जॉर्डन मेडिटेरियन जो भूमध्य सागर है उसके साथ सीमा बनाता है? ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट बन जाता है कि भूमध्य सागर से सीमा बनाने वाले कौन-कौन से देश हैं इसमें पश्चिम एशिया के। तो उसका एक तो है ये ट्रिक है ना, कई बार बताया था, तुर्की है, इजराइल है, सीरिया है और लेबनान है, तो जॉर्डन नहीं है। क्वेश्चन नंबर इलेवन पर आ जाइए। निम्न में से जल नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? जल नीति बनाने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? इंपॉर्टेंट है, मेघालय है, मेघालय, ऑप्शन नंबर बी, जहाँ पर मसिनराम स्थित है, विश्व का सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान। इस तरह से याद कर लीजिएगा, इतना सारा जल उनके पास, इसलिए जल नीति बनाई उन्होंने। निम्न में से किसे भारतीय विश्व बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर, भारतीय विश्व बैंक का मैनेजिंग डायरेक्टर और सीएफओ मतलब चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर नियुक्त किया गया है? किसको नियुक्त किया गया है? शक्तिकांत दास, शशिकांत दास, अंशुलाकांत, संदीप बख्शी या अरुंधति भट्टाचार्य। किसको?
देखिए इसका उत्तर है ऑप्शन नंबर बी शक्तिकांत, हाँ सॉरी अंशुलाकांत को। बात करें विश्व बैंक की स्थापना की तो 1944-45 ये स्थान रहता है, 1944 और 1945 है किसका? आईएमएफ का। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी यूएसए है ये दोनों का। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा कौन सा बन गया है? भारत का पहला सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री हवाई अड्डा वहीं स्थित है जहां पर यूपीएससी का इंटरव्यू होते हैं। कहाँ पर? दिल्ली में होते हैं ना। तो इंटरनेशनल इंदिरा गांधी इंटरनेशनल हवाई अड्डा है ये दिल्ली का, plastic free, single use plastic free. तो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली है, इसका उत्तर याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। निम्न में से किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना लॉन्च की है? सभी को पता होगा इसका उत्तर क्या है, मध्य प्रदेश की सरकार। गलत, उत्तर प्रदेश की सरकार। उद्देश्य क्या है इस योजना का? महिलाओं का सशक्तिकरण सुनिश्चित करना और महिलाओं के लिए इस योजना के अंतर्गत उन जन्म पर उनके पंद्रह हज़ार की धनराशि वितरित की जाएगी उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए। निम्न में से कौन सा राज्य विजय हजारे ट्रॉफी 2019 का विजेता रहा है? विजय हजारे ट्रॉफी 2019-20 का विजेता कौन है? बीस इक्कीस तो खेली नहीं गई। कर्नाटक है, कर्नाटक, और चार बार विजेता बना है। और सर्वाधिक बार विजेता कौन बना है? तमिलनाडु, कुल पाँच बार। इस ट्रॉफी की शुरुआत कब हुई थी? पहली बार 2002 में। तो देखिए कर्नाटक विजय हजारे ट्रॉफी चार बार जीत चुका है। सर्वाधिक बार कौन जीता है? तमिलनाडु पाँच बार जीता है। और इस ट्रॉफी की शुरुआत कब हुई थी? 2002-2003 में, यानी 2002 में हुई थी। और किस खेल से संबंधित है Vijay Hazare trophy? Bat ball, मतलब क्रिकेट से संबंधित है। धन्यवाद, इनका रिवीजन कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है प्रश्न।